Namaste सबको, मैं हूं चंदना और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। आज के वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ मेरी online shopping experience. I hope कि आपको वीडियो पसंद आए। अगर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कमेंट शेयर जो भी करना है कीजिए। online shopping आजकल के ज़माने में एक कॉमन फैक्टर हो गया है। हर कोई बाज़ार या दुकान जाके चीज़ें खरीद नहीं पाते हैं, हम लोगों के पास उतना टाइम नहीं होता है, तो हम आजकल जो है online shopping करते हैं। लेकिन इससे हम लोगों को बहुत बार ऐसा भी होता है कि चीज़ें जो दिखती है वो आती है नहीं, या फिर वो डैमेज आता है। तो मेरे साथ भी मैंने भी थोड़ा बहुत शॉपिंग किया है, online shopping experience जो मैं अपना आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने अपना एक बड़ा सा लिस्ट बनाया है online shopping, क्या क्या मेरा अच्छा हुआ, बैड या गुड, उसको मैं एक एक करके बोलने वाली हूँ। मैं फ़ोटोज़ और लिंक्स डालने की कोशिश करूँगी, अगर जितना सारे फ़ोटोज़ मेरे पास है मैं देती रहूँगी, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐप्स डिलीट कर दिए हैं, मेरे फ़ोन पर उतना जगह नहीं था। और बहुत ही चीपेस्ट थिंग मैंने बाई किया है, मैंने जितने भी अफोर्डेबल मैं कर सकती थी, अफोर्ड कर सकती थी, उसी से मैंने ख़रीदा है। तो चलिए मैं एक एक करके आपको बोलती हूँ। हो सकता है कि ये सारे प्रोडक्ट्स आपके पास अच्छे से आया हो, तो I hope कि आपके पास अच्छे से ही आया हो। बैड लक मेरा कि मेरे पास बुरा आया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं अमेज़ॉन से स्टार्ट करना चाहती हूँ। अमेज़ॉन से मैंने पहले ख़रीदा था एक मरून लहंगा, जो बहुत ही अच्छे क्वालिटी में मुझे रिसीव हुआ है, जिसका प्राइस मुझे पड़ा था 1300 rupees, I am sorry, 1300 rupees, 1300 रुपये के मुझे पड़ा था। जिसका जो दिखने में बहुत ही ज़्यादा फ्लेयर और था, लेकिन उतना फ्लेयर तो उसमें होता है नहीं जो दिखाता है, पर उसका जो कटिंग था या मटेरियल या क्वालिटी आप बोलो उतना भी बुरा नहीं था। और उसको बनाने के बाद it was looking good on me. उसमें मुझे थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम करना पड़ा, जैसे कि मैंने लटकन एक्स्ट्रा से लगाया था और उसकी दुपट्टा के पास जो लेस लगा हुआ था वो थोड़ा सा जला हुआ था, उतना अच्छा नहीं था। फिर मैंने एक अलग से लेस लेकर उसको लगाया, फिर उसके बाद मैंने उसको थोड़ा बहुत ऑल्टरेशन के बाद वो अच्छा लगा, पर ओवरऑल वो अच्छा था, उतना भी बुरा नहीं था। नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था मेबलिन का फाउंडेशन एंड Concealer. मेबलिन का Fit Me foundation in the shade I think 332 and concealer medium shade में मैंने ऑर्डर किया था। दोनों मिला के मुझे कॉस्ट पड़ा था 332 रुपीज़। वो बहुत ही अच्छा था। सिर्फ कंसीलर मेरे शेड से थोड़ा एक शेड ज़्यादा हो गया था, मीडियम मेरी स्किन टोन के साथ नहीं जाता है, उसके एक कम शेड मुझे लेना चाहिए था। फिर भी लगाने के बाद वो अच्छे से मिल जाता है और इजीली ब्लेंडेबल और स्किन पे भी बहुत अच्छे से सूट करता है, तो ये तो अच्छा था।
नेक्स्ट उसके बाद मैंने ऑर्डर किया था वॉल स्टिकर, जो मुझे उसका जिसका प्राइस था 150 रुपीज़। वॉल स्टिकर बहुत ही मेरे पास गंदा है। हाँ, वो मेरा एक फॉल्ट था क्योंकि मेरे घर के जो वॉल्स आप देख रहे हो ये प्लास्टर किया हुआ नहीं है, थोड़ा उसमें खटखट खड़खड़ होता है, तो जिसकी वजह से वो प्लेन सरफेस में लगाना होता है। और मैंने ऑर्डर कर लिया था, बहुत ही सुंदर सा बटरफ्लाई दिया हुआ, उसमें बहुत सारे पौधे, घास, ये सब घास फूस दिया हुआ, बहुत ही सुंदर लगा था। मैंने ऑर्डर कर दिया था, लेकिन लगाने के बाद मैंने लगाया रात को और सुबह उठ के देखी वो हवा में ऐसे उड़ रहा है, बहुत ही गंदा था। मुझे तुरंत उसको उठा के फेंक देना पड़ा। और जब मैंने उठाया तो दीवार से भी बहुत सारे जो दीवार के जो कलर है, रंग है, वो भी निकल के आया था, तो वो बहुत ही गंदा था। उसके बाद मैंने ऑर्डर किया था एक Hair Serum, जो था UrbanGabru का Hair Serum. उसका प्राइस मुझे अभी याद नहीं है। उसका सीरम मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा। और सबसे बुरी बात मुझे ये लगी कि लगाया था मैंने एक दो बार, फिर उसके बाद मैंने 2-3-4 दिन 4 हफ्ते बाद उससे गंदा स्मेल आना स्टार्ट हो गया था, जिसके डर के मारे मैंने उसको फेंक दिया। मुझे बहुत डर लगा क्योंकि काश मेरा हेयर गिर जाता या कुछ ऐसा होता, जिसकी वजह से मैंने उसको फेंक दिया, तो वो भी बहुत गंदा था। उसके बाद मैंने ऑर्डर किया था wow shampoo. Wow shampoo wow ही था, I mean wow था, एवरेज था, उतना अच्छा या उतना बुरा नहीं था, जिसका प्राइस मुझे पड़ा था 450 रुपीज़। बहुत मैंने उसका review भी मैंने उसको ऑलरेडी दे दिया है, मैं उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। फुल review मैंने किया है, ऑनेस्ट review, जो मुझे कैसा लगा वो एवरेज था, बहुत अच्छा या बुरा नहीं था। तो हाँ, ये तो था। नेक्स्ट उसके बाद मैंने ऑर्डर किया था nose strips, black nose strips, black heads हटाने के लिए जो नोज स्ट्रिप होता है वो मैंने ऑर्डर किया था। 2 पैकेट्स में ये आया था मेरे पास, एक कोल्ड शेड का, जो एवरेज था, ये भी एवरेज था। इसका प्राइस था 160 रुपीज़। और ये डेड सेल हटाने में उतना अच्छा काम नहीं किया था, बहुत ही एवरेज टाइप का था। उसका स्ट्राइप्स जो थे उसको बहुत इजीली वो अप्लाई करने में इजी था, लेकिन जब उसको रिमूव करते थे पूरा ब्लैक वाइट हेड्स निकल के नहीं आता था। नेक्स्ट उसके बाद मैंने ऑर्डर किया था माइक्रोफोन। मेरी, क्योंकि मैं एक नई यूट्यूबर हूँ और मुझे ट्राइपॉड और माइक और अच्छे फ़ोन की ज़रूरत थी, तो मेरे पास बजट भी उतना नहीं था, तो मैंने एक माइक्रोफोन ऑर्डर किया था ताकि मेरा जो नॉइज़ है, क्योंकि मैं अभी ये जो शूट कर रही हूँ रात को कर रही हूँ सोने के टाइम पे, तो ताकि मैं दिन में कर पाऊँ, इसीलिए मैंने एक हेडफोन माइक्रोफोन ऑर्डर किया था।
जो काम नहीं किया, बहुत ही बैड था, ये बैड है माइक्रोफोन, जिसका कॉस्ट मुझे पड़ा था 160 रुपीज़ का, जेनरिक का 160 रुपीज़ का माइक नहीं, अच्छा नहीं था वो। मेरे फ़ोन पे तो काम नहीं किया, मेरा ओप्पो A83 है, उसमें काम नहीं किया है। हो सकता है आपके फ़ोन पे काम हो, तो मैंने उसको तुरंत रिटर्न कर दिया। और सेम एक माइक्रोफोन मैंने फ़्लिपकार्ट से भी ख़रीदा था, जिसका कॉस्ट मुझे पड़ा था 299 रुपीज़ का। उसका वो भी मेरे फ़ोन पे नहीं चला, I don't know why, क्या कौन सा माइक्रोफोन मेरे फ़ोन पे कनेक्ट होगा मुझे नहीं पता, वो भी वर्क नहीं कर रहा था, तो मैंने उसको भी रिटर्न कर दिया। उसके बाद मैंने ओके अमेज़ोन ख़त्म। अब मैंने थोड़ा ब्यूटी प्रोडक्ट्स ऑर्डर किया था purple.com से, जो बहुत ही ज़्यादा फेमस एक online shopping है, शॉपिंग साइट है। तो पर्पल से मैंने कुछ ऑर्डर किया है। लाइक फर्स्ट मैंने ऑर्डर किया था Stay Quirky का I love you too kajal, जिसका प्राइस है 150 रुपीज़। ये अच्छा था, ये काजल बहुत मतलब अच्छा था। इसका ये बहुत डार्क शेड में था, वाटर प्रूफ भी है और लॉन्ग लास्टिंग भी, स्मच प्रूफ उतना स्मच प्रूफ नहीं है, थोड़ा बहुत स्मच हो भी जाता है, लेकिन एवरेज था ये, उतना भी अच्छा नहीं था। नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था ब्रॉन्जर सेट, जिसमें मिल रहा था मुझे फेसेस का था, फेसेस कनाडा का ब्रॉन्जर सेट, जिसमें ब्रॉन्जर, हाइलाइटर और ब्रॉन्जर, हाइलाइटर और ब्लशर तीनों एक साथ मिल रहा था, जिसका प्राइस मुझे पड़ा था 715। ये एवरेज था क्योंकि उतना ज़्यादा पिगमेंटेड नहीं है। ब्रॉन्जर तो मेरी स्किन के साथ पूरा मैच हो जाता है, लगाने के बाद उतना भी वो खुल के नहीं आता है। हाइलाइटर और ब्लश मुझे अच्छा लगा, तो ये एवरेज था मेरे लिए। नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था NY Bae का सुपर मैट लिपस्टिक, जिसका प्राइस था 140 rupees and it was the worst product. मैंने उसको लगाने के बाद इतना स्टिकी हो गया था स्किन पे, लिप्स भी बहुत ही टाइट और खींचा खींचा सा लग रहा था और वो निकल भी नहीं रहा था। मुझे इतना डर लग गया था उसके लगाने के बाद, वो निकल ही नहीं रहा था। मैं इतना घसी घिस के फिस के, फिर मैंने उसको रिमूवर से रिमूव किया, मतलब फेस रिमूवर से रिमूव किया, फिर भी वो थोड़ा बहुत था। तो ये देख के मुझे बहुत डर गया और मैंने तुरंत ही उसको फेंक दिया था। मेरा 140 रुपीज़ पूरा पैसा बर्बाद हो गया था। जो NY Bae का लिपस्टिक था मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। उसके बाद मैंने ऑर्डर किया था NY Bae से कंसीलर, एक NY Bae का कंसीलर जो लिपस्टिक के शेप में आता है। इसका भी शेड मेरे एक शेड लाइट आ गया था क्योंकि वो दिखा कुछ और रहा।
दिखा कुछ और रहा था और एक शेड लाइट आ गया मेरे फेस के हिसाब से। वो एक कंसीलर बहुत क्रीमी वाला कंसीलर है, इजीली ब्लेंड हो जाता है, लेकिन मेरी शेड से थोड़ी लाइट है तो मैं उतनी ज़्यादा इसको यूज़ नहीं करती हूँ। उसका प्राइस था 90 रुपीज़, बट क्वालिटी अच्छा है। उसके 90 रुपीज़ के हिसाब से कंसीलर बहुत ही अच्छा है, वेरी वेरी हैंडी है, इजीली कैरी कर सकते हो आप लोग, तो ये अच्छा था, गुड। नेक्स्ट आ रहा है क्लब फैक्ट्री। क्लब फैक्ट्री में आप लोगों को पता ही है, क्लब फैक्ट्री में बहुत ही चीप रेट में प्रोडक्ट मिलता है। मैंने ऑर्डर किया था एक Heartbeat चेन जिसका प्राइस था 100 रुपीज़। बहुत ही ब्यूटीफुल सा Heartbeat चेन था, लेकिन उसका कलर 2 दिन बाद ही निकल गया था फ्रेंड्स, 2 दिन बाद निकल गया और मैंने उसको तुरंत ही फेंक दिया। ओके, नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था क्लब फैक्ट्री से एक black and white stripe suit, मतलब पैंट, क्रॉप टॉप और पैंट सेट। और मैंने क्लब फैक्ट्री से ऑर्डर किया था एक black and white stripe suit, एक क्रॉप टॉप और पैंट के साथ, और उसके साथ भी मैंने एक cardigan black and white stripe same colour की कार्डिगन भी ऑर्डर किया था। उसका review मैं ऑलरेडी दे चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। Black and white stripe dress था एवरेज, जिसका कॉस्ट था 500 रुपीज़। एंड कार्डिगन जो था वो पहले मैंने black and white stripe order किया था, आया था पूरा ब्लैक, जिसका प्राइस था 368 रुपीज़। उसके बाद मैंने रिटर्न करने के बाद मुझे फिर से ख़रीदना पड़ा 412 रुपीज़ में। तो वो कार्डिगन भी एवरेज है, उसका क्वालिटी भी उतना अच्छा है नहीं। नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था कंसीलर विद हाइलाइटर, जिसका प्राइस मुझे पड़ा था 198 rupees and it was the bad bad worst thing I have ever received. मैंने उसको यूज़ ही नहीं किया। एक तो उसका दोनों साइड से था कंसीलर और ब्रॉन्ज़र, तो मैंने सोचा एक ही साथ काम हो जाएगा, लेकिन उसका स्मेल था पूरा जो आप हम लोग पेस्टल कलर से कलर करते हैं ना, उसकी तरह उसका बदबू था, बिल्कुल भी ब्लेंड नहीं होता था स्किन पे और स्किन पे बहुत ही गंदा लगता था, तो मैंने भी उसको फेंक दिया। नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था एक विस्कर क्लब फैक्ट्री से। मैंने ऑलरेडी उसका review मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, जो 113 रुपीज़ का था, वो एवरेज था। नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था नोज पिन हार्ट शेप का, I am in love with it. वो 68 रुपीज़ का पड़ा था और मैं अभी भी उसको वेयर की हुई हूँ, आप देख सकते हो एक हार्ट शेप का नोज पिन, क्यूट लिटिल सा। ये इसका कलर शायद ही निकल गया है, इसीलिए मैंने स्मार्टली सिल्वर कलर में ऑर्डर किया था ताकि इसको पता भी ना चले किसी को। नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था क्लब फैक्ट्री से एक Hair trimmer, जो दूसरे साइज में दूसरी कंपनी का अगर आप लेते हो तो बहुत ज़्यादा कॉस्ट पड़ता है, लेकिन इसका कॉस्ट था 366 रुपीज़ और ये अभी भी बहुत अच्छे से काम कर रहा है। तो ये एक थम्स अप प्रोडक्ट था। नेक्स्ट उसके बाद मैंने ऑर्डर किया था एक ट्राईपॉड क्लब फैक्ट्री से, जिसके ऊपर मैं अभी शूट कर रही हूँ, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पा रही, मैं फ़ोटो में दिखा दूँगी आपको। तो ये ट्राईपॉड जो था उसका कॉस्ट था 233 रुपीज़। ये ट्राईपॉड एवरेज था। इसका जो बॉडी है वो एलुमिनियम का ये लोग बोले थे, पर मुझे लगा कि ये हल्का सा प्लास्टिक बॉडी है, एलुमिनियम है लेकिन उतना टफ एलुमिनियम बॉडी नहीं है। और मेरी फ़ोन को अगर मैं ऐसे करके वीडियो शूट करती हूँ ठीक है, लेकिन उसको साइड में बेंड करती हूँ तो वो उसका भार नहीं ले पाता है, फ़ोन में गिर जाता है, फिर उसको बहुत सारा सपोर्ट दे के मुझे लेना पड़ता है। तो ये एवरेज था, उतना अच्छा नहीं था। नेक्स्ट मैंने स्नैपडील से ऑर्डर किया था, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी। फर्स्ट टाइम मैंने स्नैपडील से ऑर्डर किया था विद डिस्काउंट Huda Beauty का आई शेडो पैलेट, जो मैं बहुत दिनों से लेना चाहती थी, जो मुझे बहुत ही कम रेट में मिल रहा था, लेकिन कम रेट में दिया तो कितना गंदा दिया वो, मुझे बहुत बिल्कुल भी डैमेज रिसीव हुआ, बहुत ही साइड से टूटा हुआ था, तो मैंने तुरंत ही उसको रिटर्न कर दिया। तो यही आज तक का मैंने जो ख़रीदा है, यही सारे प्रोडक्ट्स कुछ ख़रीदा है जिसका review मैंने दिया है आपको। I hope कि आपको पसंद आया हो। और एक अच्छी बात यह है कि जी जो जो भी प्रोडक्ट मुझे ख़राब रिसीव हुआ है और मेरे पास अच्छा पैकेजिंग उसका सब कुछ था, तो मैंने तुरंत रिटर्न किया और उसका रिफ़ंड भी मुझे मिल गया था। तो thank God के ये सारे जितने भी ऐप्स है उसमें हम लोगों को ख़राब प्रोडक्ट मिलने के बाद भी रिफ़ंड का ऑप्शन है या रिप्लेसमेंट का ऑप्शन है, जिसके लिए मुझे अपना पैसा वापस मिल गया था। ये एक गुड चीज़ है। हो सकता है यहाँ पर जो प्रोडक्ट मुझे मिला है आपको अच्छे से मिला हो। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप प्लीज़ मुझे बताइए और लाइक शेयर कमेंट तो ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। बाय।